सभी प्यारे भाईयों नमस्कार गुड मॉर्निंग देखिए आज सर्दियों का मौसम बढ़ी गया है तो कबूतरों के लिए गरम पानी और विध हाजमे के लिए एक बेटर पानी मनाया जा रहा है तो मैंने चाहा कि गुरूप के सभी प्यारे भाईयों के लिए शेर किया ज देखी यह जवाईन हो गई यह आपका डिपटभ ज्वाइन हो गई इस् ऊंफ हो गई इस कि dependent वोगई कलोंजी हो गई जिसे ब्लाक शीड गणी और जी यह आपका अनारदाना हो गया हजमेगा काम के सा서 आई 10 लूंग हैं बाकि यह आपकी गोल मिर्च हो गई जी जी काली म मिर्च कहते ये आपके पॉदीने के पत्ते होगा 40.-50 लग या आपके लसन उगए जी आपकी एक अद्रक का तो ये साथ आट चीजे हैं इसमान गया और बड़ी लाइची हो गई और मुलाइथी हो गई जी ओर मुलाइभि नाँए का दालचीनी यह उटें सारी चीज़े क्या करेगी ये कबूतर के हाजमे को फिट रखेगी सर्दियों में कबूतर दाना हजम नहीं कर पाता तो ये हाजमे का काम भी करेगी आपके कबूतरों के लिए और दूसरा ये कबूतरों को आपका गरम रखेगी जी फिट फोर रखेगी गरम तो आप ये कि यह पानी देखिए मैंने इसमें उबाल लिया हलका सा भी गरम हो गया पर इसे मैं इसे हलका सा उखे इने के बाद यह सारे को एक दू बार बढ़िया उबाल दें दूँगा आदा एक गहंटा उबालना जरूरी है जी तो मैं आएका प्रॉसेस आपको बताता हूं जी देख और होते वे 4 लीटर रह जाये जाये दो बहुत बढ़िया हो जाए। ददिया उबलने देती है अगको मैंने हम रूपिरेंगे जी इस टाइप की बोतल में भर के रख लेंगे अना और दो लिटर की बोतल है दो लिटर की दो बोतल भर जाएंगी इसमें और चान के हम इसमें भर लेंगे जी चानने के बाद इस बोतल में भर लेंगे और कबूतरों को देने का तरीका यह है कि दो लिटर में आप उसे एक क आप दे सकते हैं चार एका जैसे कप होता है ने ची मतलब इतना बड़ा कप आप दो लिटर पानी में डाल दें पीने वाले कब जी इसे चान के फिलाल बोतलम भर लेना है अब ये बढ़िया तरीके से उबल जाए तो बढ़िया रहा जागा इसका सारा आर्क निकल जाएगा निकलने के बाद इसे ठंडा कर लेना है ठंडा करके चान के इस बोतलम भर लेना है और जब रख लेंगे से समाल के और हफते में दो बार दे दे आप तो बेटर है जी दो या तीन बार भी दे सकते हैं ठंड के ओपर डिपेंड करती है बाते सारी जी और दो लिटर में आप लगबख एक कप डाल दें दो लिटर साधे पानी में एक कप ये डाल दें पानी तो बहुत बढ़िया राएगा जी बाकि देने का प्रोसेस आगे बताते हैं सर और बता है यह तैयार हो गया मामला देख लेजिए आना बढ़िया उपाल आ रहा है जी इसमें बढ़िया तरीक